हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 11.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। Show that the three lines with direction cosines these, these and these are mutually perpendicular. यहां पे क्या कहा है, तीन लाइंस की डायरेक्शन कोसाइंस हमें दे दी और हमने बताना है कि वो तीनों लाइन क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। ये चीज हमने देखनी है। अब सबसे पहले ध्यान से देखो, आपने इंट्रोडक्शन के अंदर मैंने बताया था डायरेक्शन रेशो का एक रूल कि A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero हो, तब हम कह सकते हैं कि टू लाइंस एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। अब यहां पे डायरेक्शन कोसाइंस दे दिए बच्चे हमें, तो डायरेक्शन कोसाइंस में हम परपेंडिकुलर कैसे चेक करेंगे, कंडीशन जो है वो ध्यान से देखो। L one L two plus में M one M two plus में N one N two, direction cosines की जो मल्टीप्लीकेशन है उसका सम अगर इक्वल टू जीरो आ जाए तो हम कह सकते हैं कि two lines are perpendicular to each other. बस इसी फॉर्मूले का यूज करना है हमें। तो पहली लाइन जो है लाइन एल, एल लिख लेते हैं इसको, लाइन एल, इसकी जो डायरेक्शन रेशोज क्या दे रखी है हमें ट्वेल्व बाय थर्टीन और डायरेक्शन कोसाइंस दे रखी है, सॉरी माइनस का थ्री बाय थर्टीन और माइनस का four by thirteen, means L one M one N one ये वैल्यू हमें दे रखी है। तो लाइन और मान लेते हैं एक लाइन एल की जगह हम एम मान लेते हैं, इसकी जो वैल्यूज है वो क्या है बच्चों, four by thirteen, twelve by thirteen, three by thirteen. अब इन दोनों को हमने क्या चेक करना है, परपेंडिकुलर है या नहीं है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एल वन एल टू इन दोनों की मल्टीप्लाई, तो twelve by thirteen multiply four by thirteen, फिर प्लस का साइन एम वन एम टू इन दोनों की मल्टीप्लाई, मतलब माइनस का three by thirteen multiply twelve by thirteen, फिर प्लस में एन वन एन टू इन दोनों की मल्टीप्लाई, तो यहां पे माइनस का four by thirteen multiply three by thirteen is equal to किसके होना चाहिए, जीरो के। तब हम कह सकते हैं ये दोनों लाइन क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो देखते हैं क्या आता है बच्चों, ट्वेल्व फोर जा forty eight divided by one sixty nine, यहां पे माइनस का साइन आएगा, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स अपॉन में थर्टीन थर्टीन जा वन सिक्सटी नाइन, यहां पे माइनस का फोर थ्री जा twelve divided by one sixty nine. अब इसका एलसीएम जो आ गया बच्चों कितना आ गया हमारा यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन, ऊपर क्या आ गया forty eight minus thirty six minus twelve, तो ऊपर कितना आ गया फोर्टी एट में से थर्टी सिक्स गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में से ट्वेल्व गया जीरो, जीरो अपॉन वन सिक्सटी नाइन मतलब कितना आ गया zero. So L and M are perpendicular. तो ये दो लाइन आ गई आपस में, क्या आ गई, परपेंडिकुलर आ गई। सिमिलरली हम क्या करेंगे, इसका और इसका निकाल लेंगे, फिर इसका और इसका निकाल लेंगे। तीनों केस आपको करके दिखाने पड़ेंगे, ठीक है, ध्यान रखना है ये चीज। अब यहां पे हमें क्या करना है, सेकंड पॉइंट जो होगा उसमें हमने कौन सी लाइन लेनी है, ये और ये लाइन आपस में परपेंडिकुलर प्रूव करनी है। इनको हम कोई और मान लेते हैं, लाइन, लाइन ए, इसके कोऑर्डिनेट्स मान लिए क्या है, four by thirteen, twelve by thirteen, three by thirteen. और बी लाइन जो है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, थ्री बाय थर्टीन माइनस का फोर बाय थर्टीन और ट्वेल्व बाय थर्टीन। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। बस हमें करना क्या है, इनकी मल्टीप्लीकेशन। तो क्या आएगी यहां पे, four by thirteen multiply three by thirteen plus में ट्वेल्व बाय थर्टीन की इसके साथ, तो twelve by thirteen multiply minus का फोर बाय थर्टीन, फिर प्लस में इसकी इसके साथ, तो three by thirteen multiply twelve by thirteen. Solve out करते हैं इसको, फोर थ्री जा ट्वेल्व बाय थर्टीन, थर्टीन जा सिक्सटी नाइन, वन सिक्सटी नाइन। उससे आगे क्या आएगा, यहाँ पे माइनस का साइन आएगा, ट्वेल्व फोर जा forty eight by one sixty nine, यहाँ पे ट्वेल्व थ्री जा thirty six by one sixty nine. LCM कितना आ गया बच्चों, वन सिक्सटी नाइन। ऊपर क्या आ गया, twelve minus forty eight plus thirty six, thirty six और ट्वेल्व फोर्टी एट, फोर्टी एट में से फोर्टी एट गया तो क्या आ गया, जीरो बाय वन सिक्सटी नाइन, मतलब कितना आ गया, जीरो। तो यहां पे हम कह सकते हैं कि A and B are perpendicular. Clear हो गया। अब यहां पे आपको थर्ड केस में करके नहीं दिखा रहा हूं, आपको खुद करना है कि ये और ये पॉइंट्स लेने हैं। अब आपको कौन से कौन से लेने हैं, फर्स्ट वाले और ये वाले। इनको करके आपको ऐसे ही मल्टीप्लीकेशन जीरो प्रूव करनी है और दोनों क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर। ये कंडीशन थी। समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे करना है। रट्टाफिकेशन नहीं करनी है किसी चीज की भी कि रट्टा मार लिया आपने, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है आपको कंडीशन क्या होती है, कैसे हम परपेंडिकुलर चेक करते हैं। अगर हमें डायरेक्शन रेशो और कोसाइंस दे रखी हो तो, अगर डायरेक्शन रेशो दे रखी हो तो A one A two plus B one B two plus C one C two zero होगा। अगर कोसाइंस दे रखी है तो L one L two plus M one M two plus N one N two zero होगा। तब हम कह सकते हैं कि कोई भी टू लाइंस आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। समझ में आ गया क्वेश्चन, माइंड में सेट हो गया होगा। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे जरूर पूछें, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। आप भी चैनल को ग्रो करने में हेल्प कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa classes.